मित्रों सब्सक्राइब कीजिए जोतिष्णिकेतन चैनल को और बैल आइकन को दवाईए नई वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मित्रों नमश्कार आज सेहत समंधी चर्चा करेंगे आज की वीडियो में खासी दूर करने का सरल घरेलू तरीका बताएंगे खासी जब लगतार आती है तो ऐसे हैं यह हो जाती है लगतार खासी बेदम कर देती है इसके लिए एक गरेलू शिरप बनाना बता रहे हैं दो कप पानी ले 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 और इसमें छोड़े छोड़े टुकड़े अधरब के डाल दें और इसमें छे साथ इमली की पतियां भी डाल दें आप इसे दो कप पानी को तब तक उबा लें जब तक एक कप न रह जाए इसमें चार चमज शक्कर डाल कर दीमी आज पर थोड़ी देर उबा लें ठंडा हो जाने पर इसमें दस बूंदे नीबू के रस्की डाल दें आपका शिरफ तियार हो गया इस शिरफ का एक चमज हर तीन घंटे बाद सेवन करें इसके सेवन करने के एक घंटे का कुछ न लें आप इस सिरफ को बनाकर इसका सेवन करके देखें आपकी खासी छूम अंतर हो जाएगी यदि आपको मदू में रोग है तो आप सीरफ बनाते समय इसमें शक्कर ना डाले नई चर्चा और नई वीडियो के साथ कर फिर मिलेंगे जैहिंद दोस्तों